Hello everyone, welcome to the alert classes. तो आज हम डिस्कस करेंगे आपके class 9 के साइंस के चैप्टर टिश्यू के बारे में, जो कि आपकी BIOLOGY का चैप्टर 2 है। और अभी तक हम इसके दो लेक्चर अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो पहले आप वो जाके देख लीजिए या बाद में जाके आप देख लीजिएगा उसे, ताकि आपको बेहतर समझ में आ सके। ठीक है, तो ये हमारा लेक्चर 3 होने वाला है और ये आपकी Iron Series चल रही है class 9th। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब हम जो इसमें डिस्कस करेंगे सेल्स ऑफ स्क्लेरेन्काइमा के बारे में। ओके, कि स्क्लेरेन्काइमा सेल्स के कितने टाइप होते हैं। तो स्क्लेरिन cells of sclerenchyma are of two types. ये टू टाइप्स की होती है। फर्स्ट होती है स्क्लेरिट्स। तो स्क्लेरिट्स के बारे में हम देखते हैं, ये these are also called grid cells और स्टोन सेल्स। तो इनको हम स्टोन सेल्स भी बोलते हैं और ग्रिड सेल्स भी बोलते हैं। ये जो होती हैं ये स्मॉल सेल्स होती हैं और ये आपके where lumen is so small due to higher thickening. इसमें जो ल्यूमेन होता है वो स्मॉल होता है, जिसकी वजह से इसकी जो थिकनिंग होती है वो हायर होती है of cell wall, cell wall पर हायर होती है। Okay, as present in drupe fruits. Drupe fruits जो होते हैं mango, coconut, walnut, in legume seeds, जिन्हें मैक्रोस्क्लेरिट्स कहते हैं। ठीक है, उसमें आपको स्क्लेरिट्स देखने को मिलेंगे और ये ग्रिड सेल्स या स्टोन सेल्स बोलते हैं और इनमें हायर थिकनिंग होती है, यानी कि ये हार्ड होती हैं। ओके, अब हम सेकंड की बात करते हैं फाइबर्स। तो जो फाइबर्स होते हैं आपने देखे होंगे, नारियल होता है, कोकोनट, उसको जब आप देखेंगे तो उसको ऊपर, अभी तो सीज़न भी चल रहा है और नॉर्मली भी आपने देखा होगा उस पर थ्रेड्स होते हैं, यानी कि रेशेदार, रेशे रेशे से होते हैं, तो वो फाइबर्स होते हैं। Okay, they are very long, ये लॉन्ग होते हैं, नैरो होते हैं, थिक होते हैं, लिग्निफाइड सेल्स होते हैं, ल्यूमेन जो होती है लार्ज होती है as compare to sclereids. Sclereids के, स्क्लेरिट्स के कंपेयर में इनकी ल्यूमेन लार्ज, लार्ज होती है। ओके, जनरली ये 1 टू 3 एम एम लॉन्ग होते हैं, 1 से 3 एम एम तक देखने को मिल जाएंगे। Okay, in the thick walls of both the fibres and sclereids are present. अब जो थिक वॉल्स होती हैं वो आपको दोनों में देखने को मिलेंगी, फाइबर्स में भी और स्क्लेरिट्स में भी। आर प्रेजेंट थिन एरियाज, और ये थिन एरियाज में प्रेजेंट होती हैं जिन्हें हम बोलते हैं पिट्स। ठीक है, पिट्स हम बोलते हैं। स्क्लेरेन्काइमा फाइबर्स जो होते हैं इनका जो यूज होता है, आपने देखा होगा नारियल की रस्सी आती है, नारियल की मैट्स आती हैं, ठीक है, सर्टेन टेक्सटाइल में यूज होता है फाइबर्स।
Jute and coir are obtained from the thick bundle of fibres. ये जो होते हैं ये थिक बंडल होते हैं फाइबर्स के। ओके, जूट एंड कॉयर, तो आपने देखा होगा जूट की रस्सी ले आओ या नारियल की रस्सी ले आओ, जूट मैट होती है, नारियल के जो फाइबर्स होते हैं इनसे मैट भी बनी होती है, ठीक है। और जो आपकी लेदर की बॉल आती है क्रिकेट खेलने के लिए, उसके अंदर भी जूट भरा होता है, यानी कि फाइबर्स होते हैं नारियल के। ओके, तो बहुत सी जगह इसका यूज़ होता है। अब हम देखेंगे डिफरेंस बिटवीन कि पेरेन्काइमा में क्या डिफरेंस है, कोलेनकाइमा में एंड स्क्लेरेन्काइमा में क्या डिफरेंस है। तो देखिए पेरेन्काइमा टिश्यू जो होते हैं ये पोटैटो में होते हैं, यानी कि आलू में। तो इनका इंटरसेलुलर स्पेस कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आपको, और ये क्रॉस सेक्शन है और ये इनका लॉन्गिट्यूडनल है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इसमें प्रेजेंट होंगी। अब कोलेनकाइमा टिश्यू जो होते हैं ये सेलेरी, इसका क्रॉस सेक्शन आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा, और इनका जो ट्रांसवर्स सेक्शन है या लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है वो आपको इस तरीके से दिखाई देगा, ठीक है। एक प्राइमरी सेल वॉल। अब स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू की बात करेंगे हम, ये पियर्स में आपको देखने को मिल जाएगा, ल्यूमेन कुछ इस तरीके से दिखाई देगी आपको, क्रॉस सेक्शन है, ये लॉन्गिट्यूडनल है, तो ये आप देख सकते हैं। ओके, अब हम इसमें डिफरेंस करेंगे कि किसमें क्या प्रेजेंट होता है। तो जो सेल शेप होता है पेरेन्काइमा टिश्यू आइसोडाइमेट्रिक होता है, सेल्स विच आर ओवाल होती हैं, इसकी जो सेल्स होती हैं ओवाल होती हैं, स्फेरिकल होती हैं और पॉलीगोनल होती हैं शेप में। सेम कोलेनकाइमा टिश्यू में सर्कुलर, ओवाल और पॉलीहेड्रल, और इसमें variable in shape, fibres and sclereids होती हैं। ओके, सेल वॉल की बात करें, इन सेलुलोजिक सेल वॉल होगी इसमें, अनइवन थिकनिंग और देयर सेल वॉल होगी, lignified secondary cell wall present होगी इनमें। अब हम बात करते हैं साइटोप्लाज्म की। ओके, अबंडेंट होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, एब्सेंट होते हैं। न्यूक्लियस जो होता है प्रेजेंट होता है और लिविंग टिश्यू होता है, प्रेजेंट होता है और ये भी लिविंग टिश्यू होते हैं कोलेनकाइमा। एब्सेंट होता है और डेड टिश्यू होता है स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू। ओके, वैक्यूल्स जो होती हैं आपकी लार्ज वैक्यूल होती हैं इसमें, ये वैक्यूलेटेड होता है और ये आपका एब्सेंट होता है। ओके, सिक्स आपका इंटरसेलुलर स्पेस की बात हो रही है, तो वो आप डायग्राम में भी देख सकते हैं, प्रेजेंट है, एब्सेंट है, एब्सेंट है। ओके, ऑक्यूरेंस की बात करें हम, बेसिकली पैकिंग टिश्यू होता है, all soft part of plant with cortex, medullary rays. Okay, dicot stems होते हैं, petiole and beneath the epidermis, ठीक है, absent in monocot and roots. तो ये डाई एब्सेंट होंगे monocot and monocots and roots में। ओके, डाइकॉट हाइपोडर्मिस होगा, बंडल शीट होगा, pericycle, seed, pulp of fruits. Okay, देखने को आपको मिलेगा। इसके जो फंक्शंस हैं ये फूड स्टोरेज एंड फोटोसिंथेसिस का काम करेगा, प्रोवाइड टेंसिल स्ट्रेंथ देगा आपको, मैकेनिकल सपोर्ट देगा और फोटोसिंथेसिस भी करा देगा। ओके, प्रोटेक्शन फ्रॉम स्ट्रेस, मतलब स्ट्रेस से प्रोटेक्ट करेगा, स्ट्रेन से करेगा और मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा। ओके, तो ये जो फंक्शंस थे ये आपके parenchyma, collenchyma and sclerenchyma tissue के। ओके, अब हम सेकंड बात करेंगे कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू के बारे में। It consist of more than one type of cell which work together as a unit. अब देखिए इसका नाम है कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू। जब कॉम्प्लेक्स वर्ड आ गया तो जाहिर सी बात है कि चीज़ें आप कॉम्प्लेक्स होने वाली हैं। तो जो सेल्स हैं ये कॉम्प्लेक्स होती हैं और ये अलग-अलग काम करती हैं, अलग-अलग सेल मिलकर एक यूनिट के फॉर्म में काम करती हैं, वर्क टुगेदर। ओके, और एक से ज़्यादा सेल्स मिलकर काम करती हैं। इट हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन का काम करेगी ऑफ ऑर्गेनिक मटेरियल्स को, वाटर एंड मिनरल्स को, ठीक है। अब कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू ट्रांसपोर्टेशन का काम करेंगे ऑर्गेनिक मटेरियल को, वाटर एंड मिनरल्स को। Okay, it is also known as conduction of vascular tissue, इसीलिए हम इन्हें बोलते हैं कंडक्शन ऑफ कंडक्शन और वेस्कुलर टिश्यू, ठीक है। Xylem phloem together form vascular bundle. तो जाइलम फ्लोएम, जाइलम एंड फ्लोएम जो होते हैं ये टुगेदर काम करके क्या बनाते हैं, वेस्कुलर बंडल। तो ये बात आप याद रखिएगा कि जाइलम और फ्लोएम मिलकर एक वेस्कुलर बंडल बनाते हैं। अब हम बात करेंगे जाइलम की। Also known as wood and is a vascular and mechanical tissue. Thick walled cells are found in the form of tubular passage. ठीक है, वेस्कुलर एंड मैकेनिकल टिश्यू है, थिक वॉल्ड सेल्स है और किसमें पाई जाएगी, ट्यूबुलर पैसेज। तो ये आप देख सकते हैं, ये इसका डायग्राम है, पिथ इस वाले एरिया को बोलेंगे, और ये आप देख लीजिएगा वेसल्स एलिमेंट है, ट्रैकिड्स है, जाइलम पेरेन्काइमा सेल्स है, ठीक है। तो ये डायग्राम आप एक बार अच्छी तरह देख लीजिएगा, क्योंकि डायग्राम्स देखने से अच्छी तरह याद हो जाए। अब हम जाइलम की बात करें, consist, consist of four type of cells called as element. अब बात होगी ट्रैकिड्स की। They are elongated angular dead cells, ठीक है, ये इलोंगेटेड एंगुलर डेड सेल्स हैं ट्रैकिड्स। प्रिमिटिव एलिमेंट्स होते हैं, मेनली इन्वॉल्व होते हैं वाटर एंड मिनरल के कंडक्शन के, और किसमें करेंगे ये, जिम्नोस्पर्म में। जिम्नोस्पर्म में वाटर एंड मिनरल के कंडक्शन में ये इन्वॉल्व होते हैं। अब हम बात करेंगे वेसल्स की। They are advance element generally found in angiosperm. ये एक एडवांस एलिमेंट होते हैं और ये जनरली किसमें पाए जाएँगे, एंजियोस्पर्म में। Vessels are cylindrical tube like structure place, placed one above the other end to end which form a continuous channel for efficient conduction of water. अब ये मतलब एक दूसरे से जुड़ के कंटिन्यू एक चैनल बनाएँगे ताकि वाटर का कंडक्शन कर सकें। ओके, अब जाइलम पेरेन्काइमा की हम बात करेंगे, इस बात को याद रखिएगा आप, xylem parenchyma they are small and thick walled parenchymatous cells होती है। ये small and thick parenchymatous cells होती है और इसका काम है स्टोरेज ऑफ स्टार्च, जिसको हम फूड बोलते हैं, ठीक है, स्टोरेज ऑफ स्टार्च जिसको हम फूड बोलेंगे। ओके, अब हम बात करेंगे आपके xylem sclerenchyma. They are non-living fibers with thick walls and narrow cavities provide mechanical support. तो ये जो है हमें मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। Except xylem parenchyma, all other xylem elements are dead. Except xylem parenchyma, all other xylem elements are dead. मतलब जाइलम पेरेन्काइमा के अलावा जितने भी जाइलम एलिमेंट्स होंगे वो सारे डेड होंगे। Okay, the annual ring present in the trunk of a tree are xylem rings. अब देखिए ये जो है ये, ये रिंग्स जो है ये जाइलम रिंग्स है। ओके, जो ये रिंग दिख रही है। By counting the number of annual rings we can determine the age of a tree. अगर हम इन रिंग्स को काउंट कर लें तो हम किसी भी पेड़ का एज बता सकते हैं कि आपने पेड़ काट दिया, ठीक है, जब पेड़ को आप कट कर देंगे तो उसके बाद आपको उसमें रिंग दिखाई देंगी, ठीक है। आपको काटने नहीं है, लगाने हैं। लेकिन कुछ जगह आपको, जैसे कि आप लकड़ी जो आरा मशीन होती है वहाँ पे आपने देखा होगा बड़े-बड़े ट्रंक होते हैं पेड़ के, आप जब उनको देखेंगे तो उसमें आप रिंग देखेंगे। तो जब आप उन रिंग को काउंट करेंगे तो आप किसी भी ट्री की एज पता कर सकते हैं, ओके। लेकिन आपको पेड़ काटने नहीं है, आपको लगाने हैं। फ्लोएम की अब हम बात करेंगे। Phloem, they also consist of both parenchymatous and sclerenchymatous cells. Okay, phloem consist of five types of element. ये भी पेरेन्काइमेटस एंड स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स होता है। फ्लोएम जो होता है फाइव एलिमेंट्स का होता है। अब हम बात करते हैं फर्स्ट सीव ट्यूब्स की। सीव ट्यूब्स क्या है देखिए आप, sieve plate, sieve tube, phloem parenchyma, companion cells. Okay, sieve tubes are slender tube like structures made up of elongated thin walled cells placed end to end. तो सीव ट्यूब्स जो होती हैं ये आपकी सिलेंड्रिकल ट्यूब स्ट्रक्चर होती ट्यूब होती हैं। इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो एलोंगेटेड होता है और ये थिन वॉल्ड सेल्स होती हैं जो प्लेस्ड होती हैं एंड टू एंड पर, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं एंड टू एंड पर ये प्रेजेंट है। The end walls of sieve tube cells are perforated by numerous pores called as sieve plates. अब इसके अंदर न्यूमेर ये जो होती है न्यूमेरस पोर्स की होती है, तो उसको हम बोलते हैं sieve plates. Nucleus of sieve cell degenerated at maturity, however cytoplasm persist. Sieve cells जो होती हैं वो डिजनरेटेड होती हैं मैच्योरिटी पर और साइटोप्लाज्म परसिस्ट होती हैं बिकॉज ऑफ प्रोटोप्लाज्मिक कंटिन्यूएशन, क्योंकि इसके अंदर प्रोटोप्लाज्मिक कंटिन्यूएशन होता है of sieve tube with companion cell through plasmodesmata. इसके साथ होता है with companion cells through plasmodesmata. अब हम बात करते हैं सीव सेल्स की। Sieve cells possess slime protein. Sieve cells के पास स्लाइम प्रोटीन होती है और प्रोटीन जो होती है which is concentrated with growth and repair of sieve cells. अब ये क्या काम करेगी? ग्रोथ करेगी, ठीक है, और रिपेयर करेगी सीव सेल्स को। ओके, सीव सेल्स की ग्रोथ कराएगी और उसको रिपेयर करेगी। ये काम कौन करेगी? सीव सेल्स, ठीक है। कंपेनियन सेल्स की बात करें हम, ठीक है। Companion cells, cells have dense cytoplasm. अब हमें डेंस साइटोप्लाज्म का देखने को मिलेगा कंपेनियन सेल्स के अंदर, ओके। एंड इसके अंदर हमें प्रोमिनेंट न्यूक्लियाई देखने को मिले, ठीक है। Sieve cells and companion cells are so called sister cells. अगर हम कहें कि भाई सिस्टर सेल्स कौन सी है तो आपको कहना है sieve cells and companion cells sister cells है, बिकॉज उसका रीज़न है इनका जो ओरिजिन हुआ वो सिंगल मदर सेल से हुआ, ठीक है, क्योंकि ये सिंगल मदर सेल के द्वारा ही ओरिजिनेट हुए हैं। आप सिस्टर आप जब भी तो कहोगे, क्या कहते हैं, जब वो सिंग एक ही मदर से हो, ठीक है, तो सिंगल मदर सेल से जो सेल्स डेवलप हुई हैं वो sieve cells and companion cells है, ओके। फ्लोएम फाइबर की बात हम करेंगे, they give mechanical support to sieve tubes. ये क्या करती हैं, ये मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं सीव ट्यूब्स को। फ्लोएम पेरेन्काइमा क्या काम करेंगे, they store food and help in radial conduction of food. ये फूड को स्टोर करेंगे और हेल्प करेंगे रेडियल कंडक्शन ऑफ फूड को, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हो डायग्राम, या आपके फाइबर्स हो गए, या आपकी सीव प्लेट्स हो गई, ये सीव एरियाज हैं आपके, ये आपकी कंपेनियन सेल्स हैं और ये आपके सीव एलिमेंट्स हैं, ओके। ओके, तो नेक्स्ट हम देखेंगे सम इम्पोर्टेंट पॉइंट, महत्वपूर्ण point. Main part of phloem involve in conduction of food. अब फ्लोएम का मेन पार्ट क्या है, conduction of food which is sieve tubes. किसमें करेगा, सीव ट्यूब्स में। In xylem only unidirectional movement is possible. Xylem सिर्फ यूनिडायरेक्शनल मूवमेंट करेगा जो पॉसिबल है। वाइल इन फ्लोएम, फ्लोएम जो है बाई डायरेक्शनल मूवमेंट करेगा, कैन अकर, ठीक है। In phloem except phloem sclerenchyma all elements are living. In phloem except phloem sclerenchyma all elements are living, ठीक है। अब हम बात करेंगे जाइलम एंड फ्लोएम की। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा। फीचर्स से देखेंगे जाइलम के और हम फ्लोएम के फीचर्स देखेंगे। सेल लिविंग और डेड, जाइलम में डेड है, फ्लोएम में लिविंग है। सेल वॉल्स थिकनेस, जाइलम में थिक है, फ्लोएम में थिन है। मटेरियल्स लिग्निन, सेलुलोज, परमिएबिलिटी आपकी क्या है, इम्परमिएबल है और ये परमिएबल है, ठीक है। क्रॉस वॉल्स जो होती हैं इसमें नहीं है, सीव प्लेट्स है इसके अंदर क्रॉस करने के लिए। साइटोप्लाज्म आपका नहीं है, इसके अंदर प्रेजेंट है। फंक्शंस की बात करें, कैरियर वाटर एंड साल्ट्स, इसके अंदर कैरियर शुगर है, ओके।
डायरेक्शन ऑफ फ्लो अपवर्ड है इसका, इसका डाउनवर्ड एंड अपवर्ड दोनों है। ये बात ही ऊपर बताइए कि जो जाइलम का है सिर्फ अपवर्ड डायरेक्शन है, मतलब वाटर जाएगा जाइलम और फ्लोएम के ज़रिए, तो जाइलम का वाटर हमेशा ऊपर जाएगा, जाइलम से जो जाएगा, और फ्लोएम से जो जाएगा वो अपवर्ड एंड डाउनवर्ड दोनों हो सकता है। ओके, स्पेशल फीचर्स क्या है, इसके पास फाइबर्स हैं जाइलम के पास और इसके पास कंपेनियन सेल्स हैं। ओके, तो स्पेशल फीचर्स की बात करें हम तो जाइलम एंड फ्लोएम में, तो जाइलम के पास फाइबर्स हैं और फ्लोएम के पास कंपेनियन सेल्स हैं। आई होप आपका यहाँ तक क्लियर हो। अगर इसके अलावा भी आपको कोई भी कंफ्यूजन है या कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं या हमारे चैनल ग्रुप दोनों है। फेसबुक इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे आप हमें सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ सकें। And thanks for watching.